HATHRAS के मुद्दे को कोई भी राजनीतिक दल अपने हाथ से नहीं जाने देना चाहता है। राहुल गांधी और प्रियंका गांधी तो HATHRAS तक नहीं पहुंच पाए, लेकिन TMC के नेता HATHRAS तक पहुंच गए, क्योंकि ना तो किसी को उनके HATHRAS जाने के प्लान के बारे में पता था और ना ही ये लोग कोई काफिला लेकर निकले थे। लेकिन इसके बावजूद इनकी मुलाकात पीड़ित परिवार से नहीं हो पाई। इन्हें गाँव के बाहर ही पुलिस ने रोक लिया। TMC नेताओं की पुलिस और प्रशासन के अधिकारियों से धक्का मुक्की हुई। TMC नेता डेरेक ओ ब्रायन तो जमीन पर गिर गए। अफसरों और नेताओं के बीच जमकर बहसबाजी हुई, लेकिन फिर भी पुलिस ने किसी को गांव में नहीं जाने दिया, तो हार कर ये लोग वहीं धरने पर बैठ गए। TMC नेता प्रतिमा मंडल ने अफसरों पर अपने साथ बदतमीजी का आरोप लगाया है। वहीं दूसरी तरफ HATHRAS मुद्दे पर प्रियंका गांधी दिल्ली में वाल्मीकि समाज के मंदिर में पहुंची और HATHRAS की बेटी के लिए प्रार्थना सभा की। प्रियंका गांधी ने कहा कि HATHRAS में पीड़ित परिवार के साथ जो हो रहा है वैसा ना तो कभी सुना और ना देखा। प्रियंका ने इसके खिलाफ देश की हर महिला से आवाज उठाने की अपील की। कहा कि कांग्रेस सरकार पर राजनीतिक दबाव डालेगी और जनता को नैतिक दबाव डालना चाहिए। बता दें कि राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने भी पहले HATHRAS जाने की कोशिश की थी, लेकिन उनको पुलिस ने नोएडा में ही रोक लिया था और उनके साथ भी UP POLICE ने धक्का मुक्की की थी।
Quack, quack.